हाय गाइस रिव्यूज़ पर चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज की वीडियो में आप लोगों को और एक लोन एप्लीकेशन का review दूंगा। इस एप्लीकेशन का नाम है Script 2talk। तो गाइस इस एप्लीकेशन की अगर डाउनलोडिंग की बात करें तो इस एप्लीकेशन की डाउनलोडिंग है हंड्रेड के प्लस और रेटिंग है थ्री पॉइंट जीरो। तो guys Script2talk loan application पे लोन अप्लाई करने से पहले इस वीडियो को आप जरूर इन तक देखिएगा। इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं इस एप्लीकेशन की रियलिटी बताऊंगा कि इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी लिया जाता है और इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की लोन कितने दिनों के लिए प्रोवाइड किया जाता है और ये एप्लीकेशन लोन के लिए सिर्फ एप्लीकेशन है कि नहीं। और गाइस अगर आप लोग इस एप्लीकेशन से लोन लेंगे तो क्या क्या प्रॉब्लम का सामना करना होगा। और गाइस साथ ही साथ ये बताऊंगा कि अगर आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन से लोन लेके फंस चुका है, लोन पेन के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है, तो लोन एप्लीकेशन के हैरेसमेंट और ब्लैकमेल से बचने का सोल्यूशन क्या है, इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो guys Script2talk loan application को ओपन करने के टाइम पहला इंटरफेस इस स्टेप का आ जाएगा और ये पे आप लोगों को पहले रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के बाद इस स्टेप का इंटरफेस आ जाएगा और ये पे आप लोगों को काफ़ी सारे लोन एप्लीकेशन लोन के लिए प्रेफर किया जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं credit curve, pocket cash, fair flow. तो गाइस ऐसे काफ़ी सारे लोन एप्लीकेशन इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन के लिए प्रेफर किया जाएगा। यानी कि इस एप्लीकेशन की तरफ से कहा जाता है कि इस एप्लीकेशन की तरफ से प्रेफर किया गया लोन एप्लीकेशन को डाउनलोड करके लोन के लिए अप्लाई करें। तो गाइस चलिए इस एप्लीकेशन के लोन प्रोसेस के बारे में बात कर लेते हैं। तो गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से प्रेफर किया गया कोई भी लोन एप्लीकेशन को डाउनलोड करके जब आप लोग ओपन करेंगे तो पहला इंटरफेस आएगा लॉगिन का। लॉगिन करने के बाद पहले आप लोगों को कुछ बेसिक डिटेल्स फिल करना होगा। बेसिक डिटेल्स फिल करने के बाद प्रोवाइड करना होगा K Y C documents. K Y C documents provide करने के बाद प्रोवाइड करना होगा emergency contact number. Emergency contact number provide करने के बाद कंप्लीट करना होगा face verification. Face verification complete करने के बाद लास्ट में फिल करना होगा bank details. Bank details fill करने के बाद आप लोगों को दिखा जाएगा कि इतना तक की लोन का एलिजिबिलिटी मिल चुका है। तो वैसे भी बात है कि अगर आप लोग Script2talk loan application की तरफ से प्रेफर किया गया कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करते हैं और आप लोगों का डॉक्यूमेंट्स वगैरह सही है, सिबिल अच्छा है, तो आप लोगों का लोन अप्रूव हो जाएगा। और लोन अप्रूव होने के बाद कुछ घंटा या कुछ मिनट्स के अंदर आपको जो भी लोन अमाउंट का अप्रूवल मिलेगा वो लोन अमाउंट आपका बैंक खाते में क्रेडिट हो जाएगा। बात करें Script2talk loan application की तरफ से प्रेफर किया गया सारे के सारे लोन एप्लीकेशन के इंटरेस्ट रेट, सर्विस फी और पेनल्टी चार्जेस बहुत ही ज़्यादा है। और इस एप्लीकेशन की तरफ से प्रेफर किए गए सारे के सारे लोन एप्लीकेशन सिर्फ सेवन डेज के लिए टेन डे प्रोवाइड करता है। और गाइस अगर इस एप्लीकेशन की तरफ से प्रेफर किया गया कोई भी लोन एप्लीकेशन की तरफ से आप लोगों को लोन मिल जाता है तो सेवन डेज के अंदर आपको जो भी लोन अमाउंट रिसीव होगा उससे डबल पैसा आपको रिपेमेंट करना होगा। और गाइस अभी आप लोगों को मैं बताऊंगा कि अगर आप लोग Script2talk loan application की तरफ से प्रेफर किया गया लोन एप्लीकेशन से लोन लेंगे तो क्या क्या प्रॉब्लम का सामना करना होगा। और गाइस अगर आप लोग इस एप्लीकेशन से लोन लेंगे तो लोन रिपेमेंट के लिए किस तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाएगा। तो गाइस जब भी आप लोग कोई भी सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करने के लिए जाते हैं उसी टाइम आप लोगों को काफ़ी सारे परमिशन अलाउ करने के लिए कहा जाता है और आप लोग क्या करते हैं सारे के सारे परमिशन को अलाउ कर देते हैं और उसी टाइम इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन मोबाइल की डेटा, कॉन्टैक्ट लिस्ट, गैलरी वगैरह सब कुछ एक्सेस कर लेता है।
फिर गाइस अगर आप लोग इस टाइप का सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करते हैं और आप लोगों को लोन मिल जाता है तो लोन रिपेमेंट के लिए ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल और एसएमएस करके आप लोगों को बहुत तरीके से टॉर्चर और ब्लैकमेल किया जाएगा। और इस टाइप के सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए क्या करता है, लोन अप्लाई करते टाइम आप लोग जो सेल्फी फोटो अपलोड करते हैं उस फोटो के साथ न्यूड फोटो ऐड करके उस एडिटेड न्यूड पिक्चर को कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को सेंड करता है। और इस टाइप के सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए सेल्फी फोटो के साथ बैड वर्ड यूज़ करके कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है जैसे कि फ्रेंड्स, फैमिली मेंबर, रिलेटिव सबको सेंड करता है। और इस टाइप के सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए पर्सनल डेटा गैलरी का भी मिसयूज़ करता है। और इस टाइप का लोन एप्लीकेशन ऐसा भी करते हैं कि लोन रिपेमेंट करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है। और इसमें आप लोगों को साफ साफ कह देता हूँ कि इस टाइप का सेवन डेज़ वाले loan application NBFC registered, RBI registered नहीं होता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आरबीआई का कोई गाइडलाइन फॉलो नहीं करता है। लोन के नाम लोगों से ज़्यादा इंटरेस्ट और सर्विस भी लेता है और बहुत ही कम दिनों के लिए टेन्योर प्रोवाइड करता है सिर्फ सेवन डेज़ के लिए। और इस टाइप के सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है। तो गाइस इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं script to talk loan application के बारे में पूरा डिटेल्स में बता दिया कि इस एप्लीकेशन की तरफ से प्रेफर किया गया लोन एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी लिया जाता है और कितने दिनों के लिए टेन्योर प्रोवाइड किया जाता है और इस एप्लीकेशन की तरफ से प्रेफर किया गया लोन एप्लीकेशन लोन के लिए सिर्फ एप्लीकेशन है कि नहीं। और के साथ ही साथ ये भी बता दिया कि गाइस अगर आप लोग script to talk loan application की तरफ से प्रेफर किया गया लोन एप्लीकेशन से लोन लेंगे तो क्या क्या प्रॉब्लम का सामना करना होगा। तो वैसे भी बात है कि script to talk loan application loan के लिए सिर्फ एप्लीकेशन है कि नहीं। तो इस टाइप के सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन टोटली अनसेफ और फर्जी होता है। अगर आप लोग इस टाइप के सेवन डेज़ वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लेंगे तो आप लोगों को बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाएगा, जो मैं ऑलरेडी इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को बता चुका हूँ। और कैसे अभी आप लोगों को मैं बताऊंगा कि अगर आप लोग script to talk loan application की तरफ से प्रेफर किया गया कोई भी लोन एप्लीकेशन से लोन लेके फंस चुका है और लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है, तो इससे बचने का सोल्यूशन क्या है। जैसे कि आप लोग इस एप्लीकेशन की तरफ से प्रेफर किया गया कोई भी लोन एप्लीकेशन से लोन लिया है और लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है। और गाइस अगर किसी के साथ ऐसा हो रहा है कि आप लोग इस टाइप के सेवन वाले लोन एप्लीकेशन पे लॉगिन करके डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करके आगे का प्रोसेस कंप्लीट नहीं किया है, फिर भी आप लोगों को विदाउट इन्फॉर्मेशन लोन प्रोवाइड किया जा रहा है। और गाइस अगर किसी के साथ ऐसा हो रहा है कि लोन रिपेमेंट कर चुका है फिर भी दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है, जैसे कि लोन रिपेमेंट के लिए एडिटेड न्यू पिक्चर आप लोगों का कॉन्टैक्ट लिस्ट को सेंड किया जा रहा है, लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों का डेटा का मिसयूज़ किया जा रहा है। तो अगर इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए, इस टाइप का सेवन वाले लोन एप्लीकेशन से आप लोग डरिए मत। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन के एक भी पैसा रिपेमेंट मत कीजिए। इस टाइप के सेवन वाले लोन एप्लीकेशन के खिलाफ जाके एक cyber crime complain और पुलिस कंप्लेन कर दीजिए। और गाइस कोई भी लोन एप्लीकेशन के खिलाफ ऑनलाइन cyber crime complain कैसे करना होगा, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे उस वीडियो का लिंक दिखने को मिल जाएगा। उस वीडियो को देख के आप लोग एक ऑनलाइन cyber crime complain जरूर कीजिए। और गाइस अगर इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों का कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल कर रहा है, कॉन्टैक्ट लिस्ट को आपका एडिटेड न्यू पिक्चर सेंड कर रहा है, तो इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए, आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को बोल दीजिए कि मेरे साथ लोन के नाम स्कैम हो चुका है। अगर लोन रिपेमेंट के रिलेटेड मेरे नाम पर किसी भी तरह की कॉल एसएमएस आए और एडिटेड न्यू पिक्चर सेंड किया जाए तो आप लोग इग्नोर करें।
और कैसे आप लोग साथ ही साथ ऐसे कीजिए कि आप जो भी सोशल मीडिया अकाउंट यूज़ करते हैं, जैसे कि फेसबुक, व्हाट्सअप, फेसबुक यूज़ करते हैं तो फेसबुक पे एक स्टोरी डाल दीजिए। अगर आप व्हाट्सअप यूज़ करते हैं तो व्हाट्सअप पे एक स्टेटस डाल दीजिए और बोल दीजिए कि मेरे साथ लोन के नाम स्कैम हो चुका है। अगर लोन पेमेंट के रिलेटेड मेरे नाम पे किसी भी तरह की कॉल और एसएमएस आए और कोई एडिटेड न्यूड पिक्चर सेंड किया जाए तो आप लोग इग्नोर करें। और साथ ही साथ लोन पेमेंट के रिलेटेड मेरे नाम पे जो भी नंबर से कॉल और एसएमएस आएगा उस नंबर को सीधा जाके ब्लॉक कर दीजिए। और साथ ही साथ आप लोग ऐसा कीजिए कि cyber crime complain करने के बाद जो कंप्लेन कॉपी मिलेगा उस कंप्लेन कॉपी को फेसबुक स्टोरी और व्हाट्सअप स्टेटस पे डाल दीजिए। तो इससे क्या होगा, आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सबको ट्रस्ट होगा कि आपके साथ सच में लोन के नाम स्कैम हुआ है। और कैसे अगर इस टाइप का सेवन वाले लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन पेमेंट के लिए आप लोगों को कॉल और एसएमएस करके बहुत तरीके से हैरेसमेंट और परेशान किया जा रहा है, तो इस टाइप के सेवन वाले लोन एप्लीकेशन की कॉल और एसएमएस से बचने का सोल्यूशन ये कि आप लोग अपना सिम कार्ड को टेन डेज से लेकर ट्वेंटी डेज तक ऑफ कर दीजिए और साथ ही साथ उस नंबर पर अगर व्हाट्सअप अकाउंट हो तो व्हाट्सअप अकाउंट को भी कुछ दिनों के लिए बंद कर दीजिए। यानी कि आप लोग इस टाइप के सेवन वाले लोन एप्लीकेशन की कॉल और एसएमएस को इग्नोर करें। अगर आप लोग ज़्यादा रिस्पॉन्स करेंगे तो और ज़्यादा आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाएगा। और के साथ ही साथ आप लोग ऐसा कर सकते हैं कि ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अननोन कॉल को ब्लॉक कर दीजिए। तो इससे क्या होगा, अननोन नंबर से जो भी कॉल आएगा वो ऑटोमेटिकली काट जाएगा। और गाइस अभी आप लोगों का मन में इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन को लेकर काफ़ी सारे सवाल आ सकते हैं। गाइस क्या इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ लीगल एक्शन ले पाएगा, क्या इस टाइप का लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए रिकवरी एजेंट घर पे आएगा? तो गाइस मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन इलीगल होता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आरबीआई का कोई रूल्स फॉलो नहीं करता है। इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ कोई लीगल एक्शन नहीं ले पाएगा। और इस टाइप का लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए कोई रिकवरी एजेंट घर पे नहीं आएगा। इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए कॉल और एसएमएस करके हैरेसमेंट के अलावा कुछ नहीं कर पाएगा। तो अगर इस वीडियो के थ्रू loan app की हैरेसमेंट और ब्लैकमेल से बचने का जो सोल्यूशन बताया, अगर आप लोग इस सोल्यूशन को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आपका जो प्रॉब्लम है हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। फिर भी गाइस अगर आप लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मेरा व्हाट्सअप नंबर दिखने को मिल जाएगा, आप लोग व्हाट्सअप के थ्रू मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और गाइस अभी आप लोगों को मैं script to talk loan application के बारे में प्ले स्टोर में वन स्टार रेटिंग पे जो रिव्यू दिया गया है रिव्यू दिखाऊंगा। रिव्यू देखने के बाद आप लोगों को अच्छी तरीके से पता चल जाएगा कि script to talk loan application एक टोटली अनसेफ और फर्जी लोन एप्लीकेशन है। तो गाइस जैसे कि पहला रिव्यू देख सकते हैं, इन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि इन्होंने इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई किया था, टू थाउजेंड रुपीज़ का लोन का अप्रूवल मिला था और जो लोन अमाउंट बैंक खाते में रिसीव हुआ था वन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ और टेन डे प्रोवाइड किया गया था सिर्फ सेवन डेज के लिए। तो गाइस देख सकते हैं इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है। नीचे और रिव्यू पे ये कहा गया कि फ्रॉड ऐप, नीचे और रिव्यू देख सकते हैं वेरी वेरी फ्रॉड ऐप। और इन्होंने रिव्यू पे ये कहा कि ये एप्लीकेशन लोन पेमेंट के लिए बहुत तरीके से ब्लैकमेल करता है। नीचे और रिव्यू देख सकते हैं फ्रॉड ऐप, नीचे और रिव्यू पे ये कहा गया है कि फ्रॉड loan app. तो guys script to talk loan application के बारे में प्ले स्टोर में वन स्टार रेटिंग पे ऐसे काफ़ी सारे नेगेटिव रिव्यू दिखने को मिल जाएगा। और हर एक रिव्यू पे साफ साफ कह दिया गया है कि script to talk loan application एक टोटली अनसेफ और फर्जी लोन एप्लीकेशन है।
और सारे के सारे रिव्यू पे ये भी कहा गया है कि इस एप्लीकेशन के इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है और इस एप्लीकेशन की तरफ से बहुत ही कम दिनों के लिए टेन डे प्रोवाइड किया जाता है, सिर्फ सेवन डेज़ के लिए। और ये एप्लीकेशन लोन रिपेन के लिए बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है। और गाइस इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन के पॉजिटिव रिव्यू देखे आप लोग कभी भी लोन के लिए अप्लाई ना करें, क्योंकि इस टाइप का लोन एप्लीकेशन के बारे में प्ले स्टोर में जितने सारे पॉजिटिव रिव्यू दिखने को मिलेगा खुद एप्लीकेशन वालों की तरफ से किया जाता है। और गाइस आप लोग एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा कि कोई भी लोन एप्लीकेशन के ऐड देख के तुरंत जाके उस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करें। उस एप्लीकेशन के प्ले स्टोर में जाके one star rating review checkout कीजिए, यूट्यूब पे भी उस एप्लीकेशन की रिव्यू चेकआउट कीजिए और साथ ही साथ उस एप्लीकेशन की कॉन्टैक्ट डिटेल्स चेकआउट कीजिए कि कॉन्टैक्ट डिटेल्स प्रॉपरली वर्क कर रहा है कि नहीं। तो ये सारी चीज़ें चेकआउट करने के बाद ही आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें। तो गाइस वीडियो का लास्ट में मैं आप लोगों को यही कहूँगा कि Script 2talk loan application की तरफ से प्रेफर किया गया सारे के सारे लोन एप्लीकेशन आंसर और फर्जी है और आप लोग ये सब लोन एप्लीकेशन से सावधान रहे और आप लोग ये सब लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करें। और कैसे भी आप लोगों को मैं बताऊंगा कि सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लेने का सेफ तरीका क्या है। तो कि जब भी आप लोग कोई भी सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करने के लिए जाएंगे उसी टाइम उस मोबाइल की पूरा डेटा को क्लियर कर लीजिए, यानी उस मोबाइल पे जितने सारे photo, videos, call history, SMS history, contact list सब कुछ डिलीट कर दीजिए। फिर कैसे आप लोग उस मोबाइल पे फेक डेटा और फेक कॉन्टैक्ट लिस्ट ऐड करके इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई कीजिए। फिर कैसे अगर आप लोग लोन के लिए अप्लाई करते हैं और आप लोगों को लोन मिल जाता है और लोन पेन के लिए अगर आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाएगा तो आप लोगों को किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं होगा। तो गाइस यही था इसका एक छोटा जानकारी। तो गाइस अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो गाइस आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।